तो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मौसम पूर्वानुमान के इस खास वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, दक्षिणी पश्चिमी मानसून अच्छी गति से आगे बढ़ रहा है, जिसके चलते देश के कई राज्यों में झमाझम बारिश का सिलसिला जारी है। मौसम विभाग आईएमडी के मुताबिक गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार और पूर्वी उत्तर प्रदेश के बाद अब मानसून के अगले 48 घंटे में राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली, पंजाब और हरियाणा पहुँचने के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ बन रही हैं। इसी बीच भारतीय मौसम विभाग आईएमडी ने आज रविवार की रात से अगले 24 घंटे में उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, बिहार, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली समेत कई राज्यों में आंधी तूफान के साथ भारी बारिश होने की चेतावनी दी है। तो आप भी अपने राज्य और जिले का मौसम पूर्वानुमान जानना चाहते हो तो हमारे साथ वीडियो के अंत तक बने रहें। साथ ही यह मौसम समाचार अच्छे लगे तो एक लाइक और शेयर जरूर करेंगे ताकि अन्य लोगों को भी यह जानकारी मिल जाए। दोस्तों, मौसम विभाग का कहना है कि अगले 48 घंटे में पंजाब, हरियाणा और देश की राजधानी दिल्ली में मानसून की एंट्री हो जाएगी। पंजाब, हरियाणा और यूपी के कई जिलों में हल्की से मध्यम बारिश का सिलसिला जारी है। मौसम विभाग आईएमडी ने उत्तर भारत में 13 और 14 जून के लिए बारिश का अलर्ट जारी किया है, जबकि पूरी यूपी के लिए ऑरेंज और दिल्ली एनसीआर के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। पंजाब, हरियाणा, दिल्ली समेत उत्तर भारत के अधिकतर राज्यों में 14-15 जून को मानसून के पहुँचने का अनुमान है। उधर भोपाल, नौगांव, हमीरपुर, बाराबंकी, रायबरेली, सहारनपुर, अंबाला और अमृतसर सहित आसपास के कुछ हिस्सों में आज 13 जून को मानसून एक्टिव हो गए हैं। मानसून की अनुकूल परिस्थितियों के आधार पर अगले 48 घंटे में यह उत्तर प्रदेश के बाकी हिस्सों, दिल्ली, हरियाणा और पंजाब को कवर करेगा। आईएमडी के अनुसार राजधानी में इस बार समय से पहले मानसून आएगा। दिल्ली में मानसून सामान्य तारीख से 12 दिन पहले यानी 15 जून को दस्तक दे सकता है। भारत मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी ने बताया है कि उत्तर पश्चिम बंगाल की खाड़ी पर कम दबाव का क्षेत्र बना हुआ है, जिससे उत्तर भारत के अधिकतर राज्यों में हल्की से मध्यम बारिश होने की उम्मीद है। अब दोस्तों, राजस्थान के मौसम की बात करें तो मौसम केंद्र जयपुर के मुताबिक आज रात तक प्रदेश के भरतपुर, धौलपुर, करौली, टोंक, सवाई माधोपुर, कोटा, बूंदी, झालावाड़, बारा, श्रीगंगानगर, बीकानेर, जयपुर और हनुमानगढ़ जिलों सहित आसपास के इलाकों में धूल भरी आंधी चलने के साथ ही हल्की से मध्यम बारिश होगी। इस दौरान हवा की रफ्तार 40 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे रह सकती है। वहीं इन जिलों में कहीं-कहीं वज्रपात होने की भी संभावना है। इसके अलावा अगले तीन से चार दिन तक आंधी और बारिश की गतिविधियां जारी रहेगी। 15 जून को एक बार पुनः पश्चिमी राजस्थान के जोधपुर और बीकानेर संभाग में आंधी बारिश की गतिविधियों में बढ़ोतरी होगी। इस दौरान तीव्र थंडरस्टॉर्म, हवा की गति 40 से 60 किलोमीटर दर्ज की जा सकती है। साथ ही अजमेर, जयपुर, भरतपुर, कोटा संभाग के जिलों में भी 15 और 16 जून के दौरान थंडरस्टॉर्म के साथ ही तेज बारिश होने की प्रबल संभावना बनी हुई है। उदयपुर और कोटा संभाग में भी 15, 16 और 17 जून को थंडरस्टॉर्म के साथ बारिश होने की संभावना है। अब उत्तर प्रदेश के मौसम की बात करें तो यूपी में मानसून का इंतज़ार खत्म हो गया है। मौसम विभाग के मुताबिक आज यूपी की सीमा में मानसून प्रवेश कर गया है। उत्तर प्रदेश के वह ज़िले जिनकी सीमा बिहार से लगती है, वे ज़िले आज बारिश से तरबतर होने की पूरी संभावना है। इन जिलों में बलिया, गाजीपुर, चंदौली और सोनभद्र शामिल हैं। इन जिलों में मानसून का पहला असर आज से देखने को मिल जाएगा। यहाँ भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। इसके बाद दो से तीन दिनों में पूरे उत्तर प्रदेश में बारिश का दौर शुरू हो जाएगा। विभाग के मुताबिक लखनऊ तक पहुँचने में अभी एक दिन का वक्त लग सकता है। लखनऊ में रविवार को बादलों की आवाजाही लगी रही और कहीं कहीं हल्की बूंदाबांदी भी रात तक हो सकती है। मानसून के असर से जिन जिलों में बारिश का अनुमान है, उनमें बलिया, गाजीपुर, चंदौली, सोनभद्र, वाराणसी, गोरखपुर और बस्ती समेत बाराबंकी, सीतापुर, गोंडा, बहराइच और अयोध्या जिले शामिल हैं। वहीं दोस्तों, आगे मध्य प्रदेश के मौसम की बात करें तो मध्य प्रदेश पर मानसून पूरी तरह से मेहरबान है। मौसम विभाग का कहना है कि इस साल प्रदेश में झमाझम बारिश होने के संकेत हैं। प्रदेश के आधे से ज़्यादा जिले तरबतर हो चुके हैं। विभाग ने आज रविवार को भी कई जिलों में येलो और ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। इधर राजधानी भोपाल अभी आधा जून भी नहीं बीता है और महीने के कोटे की आधी बारिश हो चुकी है। मौसम विभाग ने पूर्वी मध्य प्रदेश के मंडला, बालाघाट समेत छह जिलों में भारी बारिश के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। वहीं भोपाल, सीहोर, होशंगाबाद, रायसेन समेत 22 जिलों के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। वहीं बीते 24 घंटों की बात करें तो पिछले 24 घंटों के दौरान प्रदेश के छिंदवाड़ा में तैंतालीस मिमी, होशंगाबाद में 14 मिमी, पचमढ़ी में इकतीस मिमी, भोपाल में 3.2 मिमी, भोपाल शहर में 1.5 मिमी, सागर में 2 पॉइंट मिमी और भोपाल में 102 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। बिहार के मौसम की बात करें तो मानसून का प्रवेश बिहार में हो गया है। अगले 12 घंटे में यह पूरी तरह से सक्रिय हो जाएगा, जिसके कारण पूरे बिहार में झमाझम बारिश होगी। मौसम विभाग का कहना है कि पूर्णिया के रास्ते मानसून दरभंगा तक पहुँच गए हैं। अगले 12 घंटे के अंदर यह पूरी तरह सक्रिय हो जाएगा, जिसके कारण अधिकतर क्षेत्रों में मानसून की बारिश होगी। मौसम विभाग के अनुसार 15 से 25 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से इस दौरान पूर्वाई हवाएँ चलेगी और बारिश होगी।
वहीं आगे पंजाब और हरियाणा के मौसम की बात करें तो पंजाब और हरियाणा के कई हिस्सों में रविवार सुबह बारिश हुई और अगले दो दिन तक क्षेत्र में और बारिश होने का अनुमान जताया जा रहा है। मौसम विभाग ने दोनों राज्यों में शनिवार शाम साढ़े पाँच बजे और रविवार सुबह साढ़े आठ बजे के बीच कई जगहों पर बारिश दर्ज की है। विभाग ने बताया कि चंडीगढ़ में बीस पॉइंट छः मिमी बारिश हुई है, जबकि मोहाली और पंचकूला समेत इससे सटे इलाकों में भी बारिश हुई है। मौसम विभाग ने बताया है कि हरियाणा के सिरसा में 101.4 मिमी बारिश हुई है, जबकि डबवाली में बासठ मिलीमीटर बारिश हुई है। अन्य जगहों में नरवाना में बत्तीस मिमी, फतेहाबाद में के रतिया में बावन मिमी, अम्बाला में अट्ठाईस पॉइंट छः मिमी, हांसी में बीस मिमी, झज्जर में उन्नीस मिमी, नारनौल में सोलह मिमी और रोहतक में चौदह पॉइंट आठ मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। विभाग ने पंजाब और हरियाणा के अधिकतर हिस्सों में चौदह जून और पंद्रह जून को कहीं कहीं मध्यम और कहीं गरज के साथ छींटे पड़ने का पूर्वानुमान जताया है। मुंबई के मौसम की बात करें तो मानसून के दस्तक देने के साथ ही मुंबई में बारिश का कार्य शुरू हो गया है। मुंबई और आसपास के इलाकों में 9 जून से लगातार बारिश हो रही है। मौसम विभाग ने 16 जून रविवार तक मुंबई, ठाणे और रायगढ़ समेत कई इलाकों में अलर्ट जारी किया है। भारी बारिश से कहीं बिल्डिंगें धराशायी हो गई हैं तो कहीं सड़कें जलमग्न हो गई हैं। उधर मौसम की जानकारी देने वाली निजी एजेंसी स्काईमेट के अनुसार अगले 24 घंटों के दौरान कोंकण और गोवा तथा उत्तरी तटीय कर्नाटक के कुछ हिस्सों में मध्यम से भारी बारिश हो सकती है। वहीं पश्चिम बंगाल, झारखंड, बिहार, पूर्वी उत्तर प्रदेश, उड़ीसा के कुछ हिस्सों, तेलंगाना, केरल, छत्तीसगढ़ और पूर्वी मध्य प्रदेश में भी हल्की से मध्यम बारिश के साथ ही कुछ स्थानों पर भारी बारिश होने के आसार हैं। इसके अलावा सिक्किम, पूर्वोत्तर भारत, तटीय आंध्र प्रदेश, मध्य महाराष्ट्र, मराठवाड़ा, तमिलनाडु, आंतरिक कर्नाटक, पश्चिम हिमालय, पंजाब के कुछ हिस्सों, हरियाणा, दिल्ली, पश्चिम उत्तर प्रदेश और उत्तर पूर्वी राजस्थान में भी हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। दक्षिणी गुजरात की बात करें तो यहाँ भी हल्की बारिश हो सकती है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मौसम से जुड़ी संपूर्ण जानकारी आपको दे दी गई है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और आगे से आगे इस वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोगों को भी ताज़ा मौसम की जानकारी मिल जाए। धन्यवाद।